हेलो दोस्तों, आई आज की वीडियो में समझते हैं एंटी डेट, शब्द का हिंदी और इंग्लिश में मीनिंग with example, एंटी डेट एंटी डेट का इंग्लिश में मीनिंग होता है precede in time, come before हिंदी में मीनिंग है, पूर्वतिती देना पहले की तारीख देना, अनागत को वर्तमान बताना चलिए इसको example से समझते हैं The discovery antidates previous estimates of human settlement in the area यह खोज छेत्र में मानो बस्ती के पिछले अनुमानों से पहले की थी The discovery antidates previous estimates of human settlement in this area यह खोज छेत्र में मानो बस्ती के पिछले अनुमानों से पहले की थी तो यहाँ पर antidates का मतलब है पहले होना या पूर्वतिती देना या पहले की तारीख होना तो इस वीडियो में इतना ही, thanks for watching